Hello everyone, I am Renu from PAARTH ENGLISH CLASSES और आज हमें सेकेंड पार्ट पढ़ना है snapshot के फर्स्ट चैप्टर का। अभी तक हम ये जान चुके हैं कि पढ़ चुके हैं कि जो मुराद है वो एक वाइट ब्यूटीफुल हॉर्स जो है चोरी करके लाता है, जिसकी राइडिंग वो अपने कज़िन अरम के साथ जो है मॉर्निंग में करता है जा कर के। तो देखिए फिर क्या होता है स्टोरी में आगे। जो अरम है वो मुराद से पूछता है, क्या तुमने ये हॉर्स जो तुम लेकर आए हो ये तुम कब से इसकी राइडिंग कर रहे हो? तो मुराद ने क्या आंसर किया देखिए, not until this morning he said. उसने कहा आज सुबह से स्टार्ट किया, इससे पहले तक तो नहीं था। Are you telling the truth? उसने कहा अरम ने, क्या तुम सच कह रहे हो? ऑफ कोर्स नॉट। तो मुराद ने कहा नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, मैं बिल्कुल सही नहीं कह रहा हूँ। He said, उसने कहा, but if we are found out, लेकिन अगर हम लोग पकड़े जाते हैं, that's what you are to say, तो तुम्हें यही कहना है। मतलब मुराद ने कहा कि आ, हाँ ये तो सच है कि मैं घोड़े को आ, आ, बहुत पहले से कर रहा हूँ उसकी राइडिंग, आज से नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर हम आज पकड़े जाते हैं तो तुम्हें ये बात ही कहनी है। I don't want both of us to be liars. तो अरब ने कहा लेकिन मैं नहीं चाहता कि हम दोनों झूठे बने। All you know is that we are starting riding this morning. तो कहने लगे कि लेकिन सब तो जानते हैं ना कि हम लोगों ने राइडिंग आज सुबह से शुरू करी है। All right I said. अरब ने कहा ठीक है। He walked the horse quietly to a barn of a deserted vineyard which at one time had been the pride of a farmer named a Fitzwizen. तो फिर वो एक बार्न में जाते हैं। बार्न वो होता है जहाँ पे एनिमल्स को रखते हैं। इन शॉर्ट एनिमल्स का वो कह सकते हैं घर होता है बार्न, जहाँ पर वो जाते हैं एक वाइन यार्ड यानी कि एक अंगूर, अंगूरों की बाग, जो कि एक फार्मर जिसका नाम था फेटविजन उसकी थी। आ, किसी टाइम पे मतलब ये उसकी हुआ करती थी। तो वो वहीं पर जाते हैं और वहीं पे उस हॉर्स को सेटल करते हैं। There were some oats and dry alfalfa. वहाँ पे कुछ ओट्स थे और थोड़े से अल्फाल्फा पड़े हुए थे बार्न में, जिसे कि वो हॉर्स खा सकता था। We begin walking home. फिर हमने वहाँ पे सेटल करने के बाद हॉर्स को वहाँ पे सेटल करने के बाद वहाँ पर छोड़ देने के बाद फिर हमने वहाँ से शुरू करा चलना अपने घर की तरफ। इट वॉज नॉट ईजी। उसने कहा ये बहुत आसान नहीं होता है। He said to get the horse to behave so nicely. मतलब मुराद ने कहा ये बहुत आसान नहीं है कि घोड़ा जो है बहुत अच्छा बिहेव करे। At first it wanted to run wild. पहले तो ये बहुत रूड था, मतलब भागना चाह रहा था, बहुत ही विल्ड हो वाइल्ड एनिमल की तरह बिहेव कर रहा था। बट लेकिन as I have told you I have way with the horse. लेकिन जैसा कि मैंने तुम्हें बताया है कि मैं आई हैव अ वे, मतलब मुझे पता है तरीका कि हॉर्स के साथ कैसे डील करते हैं। I can get मैं कर सकता हूँ ये। To want to do anything मतलब कुछ भी जो मैं चाहता हूँ I want to do I want it to do मतलब जो मैं चाहता हूँ ये वैसा ही करेगा या करता है। हॉर्स अंडरस्टैंड मी मतलब उसने कहा मुराद ने कि जो घोड़ा है ना, जो घोड़े होते हैं वो मुझे समझते हैं। How do you do it I said Aram ने बड़ी सरप्राइजिंगली पूछा, तुम कैसे करते हो ये सब? I have an understanding with the horse he said तो मुराद ने कहा, मेरी एक बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है हॉर्स के साथ। यस हाँ ठीक है but what sort of an understanding I said लेकिन किस तरीके की अंडरस्टैंडिंग मतलब उसको थोड़ा सा अजीब लग रहा था। A simple and honest one he said मतलब एक साधारण सी और एक बड़ी ही ईमानदार सी समझ। वेल, ठीक है। I said मैंने कहा I wish I knew how to reach an understanding like that with the horse तो मतलब अरम को भी लग रहा था कि मैं वो भी विश करने लगा कि काश मैं भी uh, इस समझ को समझ पाता और मैं भी जान पाता कि हॉर्स के साथ कैसे इतना अच्छे से डील करते हैं कि वो समझ पाए मुझे भी। Ah you are still a small boy तो मुराद ने कहा तुम अभी छोटे बच्चे हो। He said when you get to be thirteen you will you will know how to do it लेकिन जब तुम तेरह साल के हो जाओगे you will get you है when you get to be thirteen यानी कि जब तुम थर्टीन के हो जाओगे, तेरह साल के हो जाओगे, तब तुम्हें भी ये चीज़ समझ में आ जाएगी कि ऐसा कैसे करते हैं। I went home and ate a hearty breakfast फिर हम, मैं घर गया और वहाँ मैंने बहुत अच्छा नाश्ता खाया। हार्टी ब्रेकफास्ट यानी बहुत अच्छा नाश्ता खाया। That afternoon my uncle Khusro came to our house for coffee and cigarette अच्छा उसी दोपहर को मेरे अंकल खुसरो जो है घर आए कॉफ़ी और सिगरेट के लिए। मतलब आते नहीं है कॉफ़ी पे आए या चाय पे आए, बोलते हैं कि हमारे यहाँ आए हैं गेस्ट तो उनके अंकल भी आए थे। He sat in a parlour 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 होता है एक ड्राइंग रूम जैसे हम लोग बोलते हैं ना, हमारा गेस्ट रूम है ड्राइंग रूम है तो वही पार्लर रूम वहाँ पर वो बैठे थे sipping and smoking and remembering the old country तो वहाँ पे वो बैठे हुए थे और स्मोकिंग कर रहे थे, यानी कि सिगरेट को पी रहे थे, सिगरेट स्मोक कर रहे थे और याद कर रहे थे अपने पुराने देश को। Then other another visitor arrive तभी दूसरा विजिटर एक दूसरे और लोग भी वहाँ पे पहुँचे अ फार्मर वो किसान थे जिनका नेम नेम्ड जॉन बैरो जिनका नेम क्या था? John Barrow An Assyrian who out of loneliness had learned to speak Armenian. तो जो कि असेरियन थे, लेकिन वो अकेले पड़ गए थे वहाँ पर तो इसलिए उन्होंने अर्मेनियन बोलना सीखा था, क्योंकि वहाँ पे सारे लोग अर्मेनियन बोलते थे तो वो फिर अकेले नहीं बोल सकते थे तो इसलिए उन्होंने अर्मेनियन लैंग्वेज सीखी थी। My my mother brought the lonely visitor तो मेरी जो मदर थी brought the lonely visitor one sec.
देखिए। My mother brought the lonely visitor coffee and tobacco and he rolled a cigarette and sipped and smoke and then at last shyly uh, sadly he said my white horse which was stolen last month is still gone. I can't understand it. तो जो मेरी मदर थी, वो जो विजिटर आए थे, जो गेस्ट आए थे मतलब वो जो फॉर्मर थे जिनका नाम जॉन बैरो था, उनके लिए वो क्या लेके आई, इस कॉफ़ी लेके आई और टोबैको लेके आई। तो फिर उन्होंने क्या किया, उसको रोल करके सिगरेट बनाया और फिर उसको शिप करने, यानी कि स्मोक करने लगे। एंड then last और लास्ट में फिर उन्होंने बड़ी आह भर के स्लाइडली आह भर के बड़े दुख के साथ कहा कि मेरा जो वाइट हॉर्स चोरी हो गया था, उसको एक महीने हो गए और वो अभी तक स्टिल गॉन अभी तक वो नहीं मिला है। I can't understand it मैं इसको समझ नहीं पा रहा, पाता। तो इससे देखिए टू चीज मतलब दो क्या चीज़ें आपको क्लियर हो गई। एक तो जो हॉर्स था वो किसका था, उसका जो ओनर था वो जॉन बायरो था, जिसको चुराया गया था और कब चुराया था उसने, उसको चोरी हुए वन मंथ हो गए। ठीक है, यहाँ पे टू थिंग्स जो है वो क्लियर हुई। My uncle Khusro Khusro sorry my uncle Khusro become very irritated and shouted it no harm लेकिन जो वो अंकल थे ना अरम के खुसरो, वो कुछ अजीब से थे फनी टाइप थे। तो क्या था मतलब वो हम, उनका एक डायलॉग था जो हर बात पे वो बोल देते थे। तो सोचिए उनका जॉन बायरो का वाइट हॉर्स जो है वो मिसिंग है और वो कितना सैड है, उसके लिए वो बहुत वरीड है। लेकिन उनके अंकल कह रहे हैं कि इरिटेट हो गए ये सुनकर और शाउटेड और चीख कर बोले it no harm इसमें क्या खराबी हो गई? What is the loss of horse मतलब हॉर्स घोड़े की चोरी मतलब क्या है? कोई बहुत बड़ा लॉस है। Have not we all lost the homeland क्या हमने अपनी मातृभूमि खो दी क्या, जो तुम इतना परेशान हो? What is this crying over horse ये घोड़े के लिए क्या तुम रो रहे हो? ऐसे उन्होंने बोला। That may be all right for you a city dweller to say लेकिन तब उन्होंने कहा, जॉन बायरो ने कहा कि ये आप सिटी ड्वेलर शहर में रहने वालों के लिए मतलब ये सही हो सकता है। But what of my surrey surrey होता है वो जो uh, घोड़ा गाड़ी होती है मतलब जिसमें हॉर्स को लगा करके वो गाड़ी चलती है चार पहियों वाली। तो उस गाड़ी का वो कहने लगे कि लेकिन मेरी सरी का क्या, मेरी उस गाड़ी का क्या जो बिना हॉर्स के नहीं चल सकती? What good is surrey without a horse तो अब इस तरीका क्या काम? हॉर्स के बिना, जब हॉर्स ही नहीं है तो ये कैसे वर्क करेगी? Pay no attention to it my uncle Khusro roared लेकिन वो फिर वो फनी टाइप के अजीब स्ट्रेन्स थे।
उन्होंने फिर से वही कहा कि अरे कोई अटेंशन उस पर पे नहीं करो, दहाड़ कर बोले। I walk ten mile to get here John Barrow said मैंने, उन्होंने कहा कि मैं दस मील चल कर यहाँ आया हूँ, जॉन बैरो ने कहा। You have legs तो उन्होंने कहा, तुम्हारे पास पैर तो है ना? My uncle Khusro shouted मेरे अंकल खुसरो ने चीखा और कहा, क्या तुम्हारे पास पैर नहीं है क्या? पैर तो तुम्हारे पास है ही है तो तुम पैर से आए हो, उसमें क्या बड़ी बात है? लेकिन जॉन बैरो ने कहा my my left leg pain me pains me the farmer said तो उन्होंने कहा फार्मर थे जो कि जॉन बैरो उन्होंने कहा, अरे भाई, मेरा जो पैर है वो दर्द होता है, उसमें पेन होता है। Pay no attention to it my uncle Khusro roared फिर से उन्होंने वही डायलॉग बोल दिया कि अरे कोई अटेंशन पे नहीं करो। एकदम अजीब बात कर रहे थे। That horse cost me sixty dollars the farmer said तो उन्होंने कहा, अरे जो घोड़े की कीमत है वो सिक्सटी डॉलर है भाई। I spit on money my uncle Khusro said तो मेरे अंकल कुछ मतलब बदतमीजी सी भी बात करी उन्होंने। स्पिट मीन्स होता है थूकना, मैं इस मनी पे थूकता हूँ। जब उन्होंने ये कह दिया he got up and stalked out the house slamming the screen door तो वो जल्दी से खड़े हो गए और घर से बाहर निकल गए। जॉन बैरो कोई भी बाहर चला जाएगा, किसी के साथ अगर आप इतना रूड बिहेव करें और उसके उसके बावजूद जबकि वो दुखी हो, बहुत सैड हो, उसका कुछ लॉस हो गया हो जो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो, और उसके बाद आप इस तरीके का बिहेव करें। हालाँकि इसमें इनके कैरेक्टर को थोड़ा फ़नी सा बताया गया, लेकिन फिर भी यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रेंज है कि बदतमीज़ी वाली बात इन्होंने करी। तो उसने जो क्या किया आउट ऑफ़ हाउस वो घर के बाहर चला गए, चले गए। स्लैमिंग द स्क्रीन डोर उन्होंने दरवाजे को बहुत ज़ोर से खींचा और बंद किया। माय मदर एक्सप्लेन लेकिन मेरी मदर जो थी वो गई उनके पीछे पीछे और उन्होंने एक्सप्लेन किया। He has a gentle heart she said it is simply that he is a homesick and such a large man तो उन्होंने कहा कि एक्चुअली ये जो खुसरो के अंकल हैं, ये बुरे नहीं हैं। सॉरी खुसरो के अंकल नहीं सॉरी अरम के जो अंकल हैं खुसरो, वो बुरे नहीं हैं, उनका दिल बहुत अच्छा है और मतलब ये थोड़े से होमसिक हैं, घर ही पर रहते हैं, इसलिए अजीब व गरीब सी थोड़ी सी ये इनका हो गया है इस तरीके का, इनका एटमॉस्फेयर थोड़ा अजीब सा हो गया है, बट ये और थोड़े से बड़े हैं इसलिए हट्टे कट्टे हैं, इसलिए चीखते चिल्लाते हैं, अदरवाइज़ इनका जो दिल है वो अच्छा है। The farmer went away and I ran over to my cousin Murad house. तो जो फार्मर था वो तो चला गया और मैं जल्दी से भागकर अपने मुराद कजिन के यहाँ गया, उसके घर गया। He was sitting under a peach tree trying to repair the hurt wing of young robin which could not fly.
तो वो क्या कर रहा था मुराद? वो एक पीच ट्री के नीचे बैठा हुआ था और क्या कोशिश कर रहा था? एक बर्ड था बर्ड था, यंग छोटा सा रॉबिन बर्ड था, उसका जो विंग होता है, पंख होता है ना, वो उसको चोट लग गई थी, हर्ट हो गया था वो। तो वो उसको क्या कर रहा था? अच्छा करने की कोशिश कर रहा था, उससे मलहम पट्टी कर रहा था, उसको रिपेयर कर रहा था। He was talking to the bird and वो उससे बात भी कर रहा था, उस पक्षी से, उस चिड़िया से बात कर रहा था। What is it, ये क्या है? उसने कहा। द फार्मर, उन्होंने कहा कि just wait. What is it, ये क्या है? उसने कहा। The farmer John Byro, I said he visited our house, he wants his horse. तो उन्होंने कहा कि जॉन बायरो जो है, जो, जो ओनर है हॉर्स के, वो मेरे घर आए थे, विजिट करके गए हैं। He wants his horse, वो अपने घोड़े को वापस चाहते हैं। You have had in it a month, तुमने इसको एक महीने पहले लिया था। I want you to promise not to take it back until I learn to ride. मतलब मैं तुमसे ये प्रॉमिस चाहता हूँ कि तुम इसको वापस नहीं करना जब तक हम लोग राइड करना सीख ना लें। मैं राइड करना मतलब सीख ना लूँ। तो ये भी एक थोड़ा सा स्ट्रेंज यहाँ लगा कि ऐसा लग रहा था स्टोरी सुनते सुनते कि अरम शायद ये कहेगा कि आप घोड़े को रिटर्न कर दीजिए, हॉर्स को रिटर्न कर दीजिए, मैंने उनको सैड देखा तो मुझे बुरा लग रहा है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं, वो तो इवन ये कह रहा है कि आपको वापस ही नहीं करना है मुराद से जब तक मैं सीख ना जाऊँ। It will take you a year to learn to ride, my cousin Murad said. तो मुराद ने कहा लेकिन तुम्हें तो सीखने में एक साल लगेंगे। We could keep the horse a year, I said. तो अरब ने कहा तो हम घोड़े को आ, मतलब एक साल के लिए रख सकते हैं। My cousin Murad leaped on his feet. मेरा जो कजिन था मुराद वो अपने पैरों पे खड़ा हो गया। व्हाट, क्या? ही रॉड, मतलब वो थोड़ा सा गुर्रा कर बोला, are you inviting a member of Garoghlanian family to steal? The horse must go back to its true owner. मतलब तुम, क्या तुम दिमाग ख़राब हो गया तुम्हारा? तुम क्या गैरोगोलियन फैमिली को क्या मतलब प्रूफ करना चाह रहे हो कि वो चोर है, वो चोरी करते हैं? जो हॉर्स है उसको ज़रूर उसके ऑनर के पास, सच्चे मालिक के पास वापस जाना है। When I said, तो अरब ने पूछा कब? In six months at the latest, he said. उसने कहा मतलब छः महीने से ज़्यादा हम इसको नहीं रख सकते हैं। He he threw the bird into the air. तब उसने वो जो जिस बर्ड को वो मरहम पट्टी कर रहा था उसको उसने एयर में, एयर की तरफ उसको थ्रू किया। The bird tried hard, almost fell twice. तो एक दो बार वो मतलब उसकी जो कोशिश थी बर्ड नहीं उड़ पाई और फ्लाई करने में वो अनेबल सा लग रहा था कि नहीं कर पाएगी। बट लास्ट फ्लू अवे, लेकिन बाद में वो उड़ गई बहुत ऊंचाई पर और एकदम सीधी चली गई।
Early evening early every morning for two week my cousin Murad and I took the horse out uh, of barn of the deserted wine vineyard where we were hiding it and rode it. तो अर्ली मतलब एकदम सुबह एवरी मॉर्निंग हर सुबह हम लोग क्या करते थे, दो सप्ताह मैं और मेरा कज़िन मुराद उस हॉर्स को जो कि हम लोगों ने अंगूर के बाग में रखा हुआ था, बार्न में जहाँ पे रखा हुआ था, उस हॉर्स को निकालते थे और मतलब जहाँ पे छुपाया था हमने वहाँ से निकालते थे और राइड करते थे। And every morning the horse when it was my turn to ride along leaped over grapes vine and small tree and threw me and run away तो और हर सुबह क्या होता था, जब मेरा टर्न आता था मतलब अरम का तो वो फिर से जो है जंप करने लगती थी और ग्रेप्स वाइन वही उन्हीं अंगूर की बेलों पर जाकर के दौड़ने लगती थी छोटे छोटे पेड़ों को ख़राब करने लगती थी मतलब बेकार कर देती थी और भागने लगती थी इधर उधर। Never this nevertheless I hoped in time to learn to ride the way my cousin Murad rode मतलब फिर भी ऐसा एक उम्मीद सी थी कि हाँ मुझे आशा है कि मैं भी अपने कज़िन मुराद की तरह एक ना एक दिन मैं ज़रूर राइड करना सीख जाऊँगा। मतलब होप थी उसके मन में, कहीं ना कहीं एक होप थी। One morning on the way Fettervision's desert deserted vineyard we run into the farmer John Brio who was on this way to town. तो एक सुबह क्या हुआ कि on the way to Fettervision's deserted जो कि फेटाविजन्स का जो वाइन वर्ड था वो अंगूर की बाग थी we run into the farmer John Byro who was on on his way to town तो क्या देखा कि हम जो है जब, हम जब कर रहे थे राइडिंग के लिए निकले थे तो हमने देखा जॉन बायरो जो कि फार्मर जो किसान था, जो कि हॉर्स का रियल ओनर था, वो उसी ऑन द वे था मतलब रास्ते पे था, उसी कस्बे के ऑन द वे था। Let me do to talking my cousin Murad said तो उसने कहा, मुराद ने कहा, चलो उससे बात करते हैं, मुझे बात करने दो। I have a way with the farmer मतलब मुझे अब उससे भी बात करने का तरीका पता है, मैं उससे बात कर लूँगा। Good morning John Byro my cousin Murad said to the farmer तो मेरे जो मेरा कज़िन था, उसने कहा जा कर के उसी से, जो कि घोड़े का रियल ओनर है। उसने कहा कि good morning John Byro farmer से उसने कहा। The farmer study the horse eagerly अब उसने जो जो फार्मर था, उसने अपने घोड़े को बड़ी ही उससे मतलब समझ गया ना, बहुत ही उससे देखा, उत्सुकता से उसने अपने घोड़े को देखा।
Good morning son of my friend he said what is the name of your horse तो उसने कहा, जॉन बैरो ने कहा कि गुड मॉर्निंग मेरे दोस्त के बेटे तुम्हारे घोड़े का क्या नाम है? My heart my cousin Murad said in Armenian तो उसने कहा माई हार्ट मेरे जो दोस्त मुराद, मेरे कजिन ने कहा अर्मेनियन में अर्मेनियन लैंग्वेज में उसने कहा। अ लवली नेम बहुत अच्छा नाम है, जॉन बैरो ने कहा। फॉर अ लवली हॉर्स एक खूबसूरत घोड़े के लिए, एक प्यारे से घोड़े के लिए बहुत अच्छा नाम है। I could swear swear it is the horse that was stolen from many from me many weeks ago may I look into its mouth तो उसने कहा कि मतलब मैं कसम खा के कह सकता हूँ कि ये वही घोड़ा है जो आ, कुछ सप्ताह पहले मुझसे चोरी हो गया था। क्या मैं इसकी माउथ में देख सकता हूँ? ऑफ़ कोर्स मुराद से मुराद ने कहा हाँ हाँ ज़रूर। The farmer looked into the mouth of horse तो फार्मर ने जॉन बैरो ने जो कि सच जो कि रियल उसका ओनर था उसने उसके माउथ में देखा। Tooth for tooth he said उसने कहा मतलब उसके तो सारे एक एक दांत वैसे ही हैं जैसे कि मेरे हॉर्स के थे। I would swear it my horse if I didn't know your parents तो उसने कहा कि मैं ये कसम खा के कह रहा हूँ, कहता कि ये मेरा ही घोड़ा है, लेकिन अगर मैं ये नहीं जानता कि तुम तुम्हारे पेरेंट्स कौन हैं। क्योंकि चूँकि वो जॉन बैरो के दोस्त का बच्चा था तो इसलिए वो ब्लेम भी नहीं कर पा रहा था, लेकिन वो ये भी नहीं समझ पा रहा था कि ये घोड़ा उस मतलब मानने को उसका दिल तैयार नहीं था कि घोड़ा उसका नहीं है। लेकिन वो कंफ्यूज था कि वो कैसे मतलब ब्लेम करे, क्योंकि जिस फैमिली से ये लोग बिलोंग करते थे, वो अपनी सच्चाई और ईमानदारी के लिए जानी जाती थी। The fame of your family for honesty is well known to me देखिए, उसने यही बात बोल दी जॉन बैरो ने कि जो आपके फैमिली का यश है, जो कीर्ति है, वो किस लिए है? वो सिर्फ़ उसकी ऑनेस्टी के लिए जो कि जानी जाती है। और मुझे पता है उसके बारे में। Yet the horse is the twin of my horse लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगा कि ये हॉर्स जो है, मेरे घोड़े जैसा है, बिल्कुल उसका ट्विंस है कह सकते हैं। A suspicious man would believe his eyes instead of his heart. तो जो एक संदेह, जो जो व्यक्ति संदेह करता है सस्पिशियस संदेह होता है तो संदेह करने वाला जो व्यक्ति होता है, वो अपनी आँखों पे ज़्यादा यकीन करता है कंपेरेटिवली हार्ट उसके दिल के बजाय मतलब दिल से ज़्यादा। Good day my young friend तो उसने कहा good day my young friend उसने गुड डे कह, बोला good day my young friend good day John Barrow my cousin Murad said तो उसने भी कहा गुड डे जॉन बैरो मतलब मेरे कजिन ने भी उससे गुड डे कहा।
Early the following morning we took the horse to John's Barrow's vineyard and put it in the barn. तो अगले सुबह क्या हुआ कि हम लोगों ने जो है जो घोड़ा था वो ले गए जॉन के जो जॉन बैरोज का जो बाग था उसके जहाँ पे एनिमल्स रखे जाते थे वहाँ पर हम ले गए। The dog followed us around without making a sound. हमने मतलब वहाँ पर ले जाके रख दिया जो जॉन बैरो का जो अस्तबल था कह सकते हैं, वहाँ पे रख दिया। अंगूर का जो बाग था, बागीचा था, वहाँ पे हमने रख दिया जाके। तो डॉग्स वहाँ पे बहुत सारे डॉग थे जिन्होंने हमारे हमारे अराउंड अस घूम रहे थे, लेकिन उन्होंने बिल्कुल भी कोई आवाज़ नहीं की। The dog I whisper to my cousin Murad I thought they would bark. तो जो अरम था उसने कहा, मतलब विस्पर फुसफुसा के, अरे मुझे लगा कि ये डॉग जो है शोर करने लग जाएँगे। They would at somebody else. तो मुराद ने कहा हाँ ये करते अगर कोई और होता, समबडी एल्स किसी दूसरे पर करते। He said, उसने कहा I have a way with the dogs. फिर उसने वही कहा कि लेकिन मुझे तरीका पता है डॉग्स के साथ भी कैसे हैंडल करते हैं। My cousin Murad put his arm around the horse. मेरे जो कज़िन मुराद है उसने अपनी भुजाओं को घोड़े के चारों मतलब गले में डाली and pressed his nose into the horse nose और, और अपनी नोज़ को उसकी नोज़ के साथ टकरा करके ऐसे मतलब मिलाया प्यार से, पैटेड इट और उसको थपथपाया and then we went away और तब हम वहाँ से चले आए। That afternoon John Barrow came came to our house in his surrey and showed me my mother the horse that he that had been stolen and returned. तो फिर वो सरी मतलब उसी घोड़ा गाड़ी में आए, उसी जो, जो उसी घोड़े के बिना जो गाड़ी चल नहीं पा रही थी उसी सरी में आए, क्योंकि घोड़ा उनको मिल गया था तो उसी घोड़े गाड़ी में वो आए और उन्होंने मेरी मदर को उस हॉर्स को दिखाया जो चोरी हो गया था और फिर उन्हें वापस भी मिल गया था। I don't know I don't know what to think he said. मतलब मैं नहीं जानता कि मतलब उन्होंने कहा कि मैं कुछ नहीं जानता, समझ नहीं पा रहे थे ना। The horse is stronger than ever. अब ये जो घोड़ा है वो और भी पावरफुल हो गया है, थोड़ा सा हेल्दी भी हो गया है, बेटर टेम्पर्ड, और इसका टेम्परा जो टेम्पर है वो भी बहुत खुश मिजाज सा हो गया है। I thank God, मैं गॉड को थैंक करना चाहता हूँ या कर रहा हूँ। आई थैंक गॉड, मैं गॉड को धन्यवाद करता हूँ। My uncle Khusro who was in a parlour, तो मेरे जो अंकल थे खुसरो जो कि हमेशा वहीं बैठे रहते थे पार्लर में ही, वहीं पार्लर में हम बात कर चुके हैं इसके बारे में, ड्राइंग रूम में बैठे हुए थे, बिकम इरिटेटेड एंड शाउटेड। फिर से वो ये सब सुन के इरिटेट हो गए और शाउटेड और चीख चीख दिया उन्होंने। क्वाइट मैन, क्वाइट मतलब शांत, क्या है ये भाई, ये क्या शोर शराबा लगा रखा, कौन सी खुशी मतलब तुम लोग मना रहे हो। Your horse has been return, तुम्हारा घोड़ा तुम्हें वापस मिल गया है, but pay no attention to it, इस पर क्या है, इस पर कोई अटेंशन पे नहीं करो।
मतलब इनका तो एकदम ही अजीब सा ही था, जो कि एक ही डायलॉग ये पूरी स्टोरी में ये बोलते रहे। तो फ़नी भी था इनका कैरेक्टर, लेकिन थोड़ा सा इरिटेटिंग भी था। तो इस तरीके से ये स्टोरी यहाँ पे कंप्लीट होती है। होप कि आपको समझ आई होगी। ठीक है, आप इसको एक ज़रूर अच्छे से इसको समझिए, इसको सुनिए और अपने कमेंट को, जो भी आपका कमेंट होता है, जो भी आपका ओपिनियन होता है, वो आप ज़रूर उस कमेंट बॉक्स में शेयर करें। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट स्टोरी के साथ। Till then good bye, take care.